हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं मार्केट के ओवरव्यू से रिलेटेड। हम देखेंगे कि क्या मार्केट में इसी तरीके की तेजी यहाँ पर चलती हुई दिखाई देगी या मार्केट गिरती हुई नजर आएगी, क्या एग्जैक्टली होता हुआ नजर आ सकता है, या फिर ये एक डेड कैट बाउंस होता हुआ नजर आएगा। डेड कैट बाउंस होप आप लोग समझते होंगे कि क्या होता है कि चीजें यहाँ पर आ, गिरी और गिरने के बाद जो थोड़ा सा उछलाव आता है उसमें, ठीक है, उसे डेड कैट बाउंस कहते हैं। फिर उसके बाद दोबारा गिरता हुआ नजर आता है, जैसा कि नॉर्मल होता हुआ दिखाई देता है। तो मार्केट का ओवरव्यू एक बार जानेंगे कि एग्जैक्टली क्या चलेगा पूरे वीक के लिए, ओके, क्या हो सकता है। मैं अपने चीज़ें के हिसाब से आपको बताऊंगा, तो अपना ड्यू डिलीजेंस उसके अकॉर्डिंग करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ओके। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखना है। यहाँ पर चीज़ों को सिखाने के लिए यहाँ पर ये चैनल है, किसी भी तरीके का रिकमेंडेशन हम यहाँ पर देते नहीं है। और इन वीडियोस को आप जाके देख सकते हैं। एज वेल एज अगर आपको चीज़ों को बारीकी से सीखना है, आपको सीखना है कि किस तरीके से आप एक अच्छे खासे रिटर्न बना सकते हैं मार्केट से, ओके, और किसी भी परिस्थिति में, तो वो यहाँ पर basics to advance technical research, fundamental, risk management, risk reward ratio, कब चीज़ों को लेना है, कब चीज़ों को बेचना है, कौन सी चीज़ों को लेना है, कौन सी चीज़ों को बेचना है, आ, कब लेना है, कब बेचना है, वो सब चीज़ आपको पता चलती हुई नजर आएगी। ये हमारा नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. Contact कर सकते हैं और यहाँ पर हमारी ये कोर्स से रिलेटेड में ज्वाइन हो सकते हैं। बीस हजार रुपये का कोर्स है, एक बार कोर्स को किया तो आप थोड़ा सा एक्सपीरियंस मार्केट से ले लीजिएगा, पीछे मुड़ के देखने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। एज वेल एज हम यहाँ पर सेबी के रजिस्ट्रेशन के लिए, लाइसेंस के लिए बहुत जल्दी जाते हुए दिखाई देंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत रिकमेंडेशन भी शायद देते हुए नजर आ सकते हैं, ठीक है ना। तो उसके लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, ओके। तो चीज़ों को फिर उसके अकॉर्डिंगली हम बाद में बातें करेंगे, बट हम वी आर ट्राइंग कि हम एक बार सेबी का लाइसेंस भी यहाँ पर ले लें, क्योंकि हमारा काम जेन्युइन है, ठीक है। हम यहाँ पर किसी को बेवकूफ़ नहीं बनाते, हम किसी से किसी तरीके का भी यहाँ पर लोचा करते हुए नजर नहीं आते। जो चीज़ यहाँ पर है वो ही बताते हुए नजर आते हैं, क्या अच्छा है, अच्छी चीज़ें ही यहाँ पर देते हुए नजर आते हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि मोस्टली स्टॉक आप देखोगे सारे के सारे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, ठीक है ना। मैं आपको बड़े स्टॉक्स भी बता सकता हूँ, बड़े स्टॉक्स इसलिए नहीं बताता क्योंकि वहां पर पैसे नहीं बनने, छोटे स्टॉक्स में पैसे बनने हैं। तो छोटों में बेस्ट क्या है वो मैं आपके सामने लाता रहता हूँ। यहाँ पर देखोगे तो 140% के रिटर्न हमें यहाँ पर मिलते हुए नजर आए, ठीक है। आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर प्रकाश इंडस्ट्री की बात करें तो प्रकाश इंडस्ट्री में यहाँ पर आपके पैसे बनते हुए नजर आए। तो जितने मोस्टली शेयरों में हम बात करें 90% शेयरों में यहाँ पर पैसे बने हैं। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं।
तो जैसे कि आपने देखा लास्ट क्लोजिंग जो हमारी होती हुई दिखाई दी फ्राइडे को, वो 190 पॉइंट्स की लगभग एक परसेंट की होती हुई दिखाई दी। तो क्या ये जो रैली है, ओके, जो क्वेश्चन है, क्या ये जो रैली है, ये रैली इसी तरीके से कंटिन्यू होती हुई दिखाई देगी, क्या इसी तरीके से रहेगी? ये एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको आ, देता हुआ नजर आऊँगा इस वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए, एक मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी लास्ट वीक और मैंने आपको बताया था कि मार्केट में क्या होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो उसके अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पर देखोगे तो उसी मार्केट गिरी, ओके, एक चीज बता रखी थी, एक सपोर्ट बता रखा था, उस सपोर्ट को इसने रिस्पेक्ट किया और रिस्पेक्ट करके यहाँ पर बाउंस बैक होता हुआ नजर आया। तो अब क्या, अब क्या होता हुआ नजर आ सकता है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, बातें करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करूं, मैं इससे पहले आपको कुछ चीजें यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। आपको बताना चाहता हूँ कि एग्जैक्टली यहाँ पर किस तरीके का यहाँ पर बिहेवियर रह सकता है। तो यहाँ पर हम देखें सबसे पहले BOND YIELD, तो सबसे पॉजिटिव फैक्टर ये है कि BOND YIELD, जो कि मैं लास्ट टाइम भी बता रहा था कि अब मुझे नहीं लगता कि यहाँ से ज़्यादा भागती हुई दिखाई देगी। अगर भागी भी तो 5.26 और यहाँ से नीचे जरूर आना है इसे, ठीक है ना। बहुत इसका हो गया है, बहुत ज़्यादा ये भाग चुका है, ठीक है ना। और इसका अब टाइम आ गया है कि इसे धीरे धीरे यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर आप देखोगे एट डी एम ए को इसने तोड़ दिया है, धीरे धीरे ट्वेंटी को भी तोड़ेगा और ट्वेंटी को तोड़ने के बाद यहाँ पर फोर पे आके यहाँ पर शायद सेटल होता हुआ नजर आ सकता है। तो पहली बात ये रही। दूसरी बात हम यहाँ पर बात करें और चीजों की, तो यहाँ पर ब्रेंट ऑयल को देखिए, आप देखोगे यहाँ पर ऑयल, तो ऑयल का प्राइस यहाँ पर आपके सामने है कि सत्ताईस अक्टूबर को, ठीक है ना, ये यहाँ पर वन पॉइंट लगभग eighty eight point seven seven dollar के आसपास यहाँ पर बंद होता हुआ नजर आया है। तो यहाँ पर क्या है, अभी रुकावट होती हुई दिखाई दे रही है, अभी ठीक है, मुझे नहीं लगता यहाँ पर भी अभी थोड़ी बहुत तेजी होती दिखाई देगी। तो दो चीज, दो चीज आपके लिए पॉजिटिव है, ठीक है ना। यहाँ पर देखोगे BITCOIN का ऊपर जाना, ये चीजें बताती है कि मार्केट अच्छा है, मार्केट में किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं है। इंडिया विक्स को देखोगे तो इंडिया विक्स यहाँ पर कोशिश कर रहा है ऊपर जाने की, ठीक है ना। मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत और शायद कंसोलिडेशन हो सकता है, बट जिस दिन ये इससे ऊपर जाएगी, ठीक है ना, जिस दिन ये बारह के ऊपर जाएगी उस दिन से आपको यहाँ पर कॉशियस रहना है, ठीक है। अभी यहाँ पर कॉशियस रहने की जरूरत नहीं है, अभी आपको देखने की जरूरत है। यहाँ पर मुझे कंसोलिडेशन नजर आता है। बट नेगेटिव चीज क्या हुई, नेगेटिव चीज ये होती हुई दिखाई दी कि DOW JONES जो अमेरिकन मार्केट है वो यहाँ पर क्लोज होता हुआ दिखाई दिया, एक जो रेंज थी उस रेंज के यहाँ पर नीचे बंद हुआ। That is a negative thing, ठीक है। और यहाँ पर अब क्या दिखाई देता है, मुझे लग, नजर आता है कि अगर यहाँ से रुक गया तो अच्छी बात है, अगर नहीं रुकता, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता हुआ दिखाई दे सकता है, तो यहाँ पर एक सपोर्ट नजर आता है ये वाला। तो मुझे यहाँ तक की गिरावट और दिखाई देती है कि यहाँ पर शायद गिरावट हो जाए, ठीक है। इधर यहाँ पर इकतीस पाँच सौ, इकतीस छह सौ के आसपास चीजें यहाँ पर आके फिर यहाँ से बाउंस बैक होती हुई नजर आए, और या फिर यहाँ से भी यहाँ पर भी एक अच्छा खासा यहाँ पर आप देखोगे तो सपोर्ट नजर आता है, ठीक है। बट ये सपोर्ट तो अच्छा ही है, बट मुझे लगता है कि यहाँ पर शायद आएगा और आके यहाँ पर बाउंस बैक, और यहाँ पर कभी भी बाउंस बैक आ सकता है, ठीक है ना। ओवरसोल्ड मार्केट है जो अमेरिकन मार्केट है, तो यहाँ पर ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ए, एक दो दिन शायद हम हमारे लिए इसी वजह से क्या हो सकते हैं, थोड़ा सा नीचे होते हुए दिखाई दे सकते हैं, थोड़ा सा परेशानी वाले माहौल यहाँ पर थोड़ा सा दिखाई दे सकता है, तो इसलिए कॉशियस रहना है, ठीक है। फिर इसके बाद हम यहाँ पर इंडियन मार्केट की भी बात करने वाले हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पर चल क्या रहा है। तो आपने समझ लिया कुछ चीज हमारे फेवर में है, कुछ चीज हमारे फेवर में यहाँ पर नहीं चल रही है। यहाँ पर NASDAQ को भी देखोगे तो पॉजिटिव बंद होता हुआ दिखाई दिया और इसने एक सपोर्ट लेता हुआ नजर आया, तो एक अच्छा खासा सपोर्ट है। बट नहीं, मुझे क्या नजर आता है कि अगर ये यहाँ से गिरा, ठीक है, तो यहाँ पर से ये गिरने के बाद मुझे सीधे नजर आता है कि ये एक सपोर्ट है इधर तेरह हजार तीन सौ सात सौ इक्यावन का, इसका सपोर्ट लेके फिर यहाँ से बाउंस बैक होता हुआ नजर आएगा। तो ध्यान रखिएगा शायद थोड़ी बहुत गिरावट अमेरिकन मार्केट में हो सकती है और उसका प्रेशर इंडियन मार्केट पे आ सकता है। अब बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की। तो निफ्टी फिफ्टी की अगर हम बात करें तो निफ्टी फिफ्टी में आपको यहाँ पर पता चलेगा कि बाउंस बैक होता हुआ नजर आया है, बट एक सपोर्ट है अगेन दोबारा वही सपोर्ट, एक तो यहाँ पर आपका सपोर्ट अठारह हजार नौ सौ और एक सपोर्ट आपका जो प्रीवियस लो था अठारह हजार आठ सौ सैंतीस। जब तक इसे होल्ड कर रहा है तब तक आपका मार्केट ठीक है, ठीक है। और जब तक होल्ड नहीं, अगर इसने ये चीजें तोड़ी तो याद रखिएगा एक गिरावट होती हुई नजर आ सकती है जो कि इसे फिर खींच के ले जाएगी अठारह हजार तीन सौ बासठ की ओर, ठीक है ना, अठारह हजार पाँच सौ, पाँच सौ तिरासी और फिर अठारह हजार तीन सौ की ओर। तो एक एक करके फिर उसके बाद लेवल आएगा, फिर हम एक एक करके यहाँ पर बात करेंगे, बट स्टिल अभी पॉजिटिव है, ठीक है ना। बट यहाँ पर तेजी मत सोचिएगा कि तेजी है, मुझे यहाँ पर अब कंसोलिडेशन नजर आता है। इस एरिया में यहाँ पर कंसोलिडेशन होगा थोड़ा बहुत, ओके, और फिर चीजें यहाँ पर भागती हुई नजर आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं SMALLCAP इंडेक्स की। SMALLCAP इंडेक्स की आप देखोगे तो गिरावट हुई, हमने यहाँ पर बताया था यहाँ पर, उसके बाद एक तेजी होती हुई दिखाई दी, बट स्टिल मैं फिर भी कहूंगा यहाँ पर मैं अभी भी पॉजिटिव नहीं हूँ। दो परसेंट भागा है, दो सौ अड़तालीस पॉइंट, बट अभी यहाँ पर देखोगे यहाँ पर मुझे कंसोलिडेशन नजर आती है। तेजी मैं कब मानूंगा? तेजी मानूंगा जब अब ये इस लाइन को तेरह हजार, तेरह हजार सत्तर के आसपास ये जो लेवल है इसे ऊपर की तरफ क्लोज करेगा, ऊपर की तरफ रुकेगा, तब मैं यहाँ पर तेजी मानूंगा। अदरवाइज मैं यहाँ पर अभी तेजी नहीं मानता। अभी मैं मानता हूँ कि यहाँ पर या तो कंसोलिडेशन होगा और अगर सब चीज गिरता है तो ये भी यहाँ पर तोड़ के निकल जाएगा। तोड़ना बहुत मुश्किल है, ठीक है ना, मुश्किल है। और बट यहाँ पर हम बात करें कंसोलिडेशन होगा, तो अब कंसोलिडेशन होगा तो फिर क्या करना है, तो उसकी ही बातें करेंगे। ये मुझे यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है, शायद आ, इसके लिए एक सपोर्ट है और यहाँ पर ये कंसोलिडेशन कर सकता है, और ये शायद नीचे आके अगर मार्केट गिरी तो ये सीधे पैंतीस हजार सात सौ अस्सी और सात सौ सत्तर के आसपास आ सकता है, तो इसकी तरफ ध्यान देना है। यहाँ पर ये भी मुझे पॉजिटिव नजर नहीं आता, ठीक है। तो रैली जरूर हुई है बट आपको कॉशियस रहना है। इस रैली को देख के यहाँ पर आपको एग्रेसिव नहीं होना। MIDCAP में तेजी तब होगी जब ये यहाँ से इससे चौदह इकतालीस हजार का लेवल क्रॉस करेगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर करना क्या है। तो देखिए मार्केट कभी भी या तो गिरते गिरती हुई नजर आए या भागती हुई नजर आए, ठीक है। इंडेक्स गिरते हुए नजर आए या भागते हुए नजर आए, फर्क ही नहीं पड़ता, ठीक है। आपके पास कौन सा स्टॉक है इस चीज पर डिपेंड करती है चीजें सारी की सारी। आपने देखा होगा जब मार्केट गिर भी रही थी तो कुछ ना कुछ स्टॉक्स ऐसे होंगे जो भाग रहे होंगे। मार्केट जब भाग रही है आप कुछ ना कुछ स्टॉक्स होंगे जो गिर रहे होंगे। तो डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सा स्टॉक है। क्या आपके पास वो स्टॉक्स है जो इस साइकिल के लीडर है, ठीक है, जो यहाँ पर सुपर परफॉर्मेंस स्टॉक है। अगर आपके पास वो स्टॉक है तो ऑब्वियस सी बात है आप यहाँ पर विजय, यहाँ पर जो कहते हैं ना कि ऊपर की तरफ जाना आपका आपका पोर्टफोलियो वो जाता हुआ नजर आएगा। और आपके पास अगर वो स्टॉक्स नहीं है तो फिर यहाँ पर आपका भरोसा नीचे की तरफ है। अब आप कैसे कर सकते हो वो, वो स्टॉक्स की पहचान, तो वो पहचान करने के लिए आप हमें यहाँ पर अप्रोच कर सकते हो इन नंबरों पे। यहाँ पर हमें बेसिक्स टू एडवांस यहाँ पर कोर्स कराते हैं, हम बताते हैं कि कैसे यहाँ पर आप अपने बेस्ट स्टॉक्स को लेके यहाँ पर कैरी ऑन कर सकते हो। फिर मार्केट गिरे तो स्टॉक्स तो थोड़ा बहुत गिर सकते हैं बट बाउंस बैक भी वो सबसे ज्यादा यहाँ पर देते हुए नजर आएंगे। तो इस तरीके से आपको क्या करना है देखना है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। और यहाँ पर डबल टॉप का यहाँ पर ब्रेकडाउन भी हुआ है तो थोड़ा कॉशियस रहना है। एज वेल एज चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करना है। मार्केट में मैं यहाँ पर ना तो पॉजिटिव हूँ ना नेगेटिव हूँ, थोड़ा सा नेगेटिव जरूर हूँ। मुझे लगता है साइड बेस हमारी मार्केट चलती हुई नजर आएगी। So thank you so much, God bless.